हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे YouTube channel ideal Dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एट ग्रेड एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका विज्ञान, विषय विज्ञान लेके आए हैं। इसमें जो कक्षा आठवीं की है, इसमें आपको हम विषय विज्ञान में अनुक्रमणिका जो सॉरी एट ग्रेड वर्कबुक प्रश्नोत्तर पुस्तिका है, कक्षा आठवीं विज्ञान, और यह बुक किसके द्वारा बनाई गई है? राज्य शिक्षा केंद्र द्वारा। और इसकी जो अनुक्रमणिका है वो है, देखिए यहाँ पे पार्ट एक फसल उत्पादन एवं प्रबंधन, पार्ट दो सूक्ष्मजीव मित्र मित्र एवं शत्रु, पार्ट पार्ट तीन है संश्लेषित रेशे और प्लास्टिक, धातु एवं अधातु, कोयला, पेट्रोलियम, पार्ट छः दहन ज्वाला, और पार्ट आठ कोशिका संरचना एवं प्रकार्य, पार्ट ग्यारह बल तथा दाब, पार्ट बारह। तो इस प्रकार से जो पार्ट सोलह दिए हैं, इन प्रत्येक पार्टों को हम एक के बाद एक समझाते जाएंगे। आज हम आपके लिए पार्ट एक लेके आए हैं। पार्ट एक है, क्या है पार्ट एक? फसल उत्पादन एवं प्रबंधन। पार्ट एक क्या है? फसल उत्पादन एवं प्रबंधन। इसके लघु उत्तरीय प्रश्न जो दिए हैं उनके बारे में बताएंगे आप। फसल उत्पादन, क्योंकि हमारा जो भारत देश है कैसा देश है, कृषि प्रधान देश है, और यहाँ फसल उत्पादन और उसके प्रबंधन के बारे में इस अध्याय में बताया गया है। देखिए <clears throat> इसका प्रश्न क्रमांक एक क्या है? फसल को कितने वर्गों में बांटा गया है? प्रत्येक वर्ग के दो दो उदाहरण लिखिए। प्रश्न क्या कह रहा है? फसल को कितने वर्गों में बांटा गया है, प्रत्येक वर्ग के दो दो उदाहरण बताइए। जो फसल होती है हम उनको कितने वर्गों में बांटते हैं उसके बारे में बताना है हमें। और इसको आप चाहें तो अपनी विज्ञान की पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक दो पैराग्राफ एक से उत्तर खोज कर लिख सकते हैं या उससे पढ़ सकते हैं। तो प्रश्न था फसल को कितने वर्गों में बांटा गया है, तो उसका उत्तर हो जाएगा फसल को दो वर्गों में बांटा गया है। पहला वर्ग खरीफ की फसल, दूसरा रबी की फसल। फसल को दो वर्गों में बांटा गया है, कौन सी? खरीफ फसल और रबी फसल। अब खरीफ की फसल कौन सी होती है? वह फसल जिसे वर्षा ऋतु में बोया जाता है। वर्षा ऋतु यानी कि जो बरसात का मौसम होता है, बरसात की ऋतु में जो बोया जाता है, वर्षा ऋतु में बोया जाता है, खरीफ फसल कहलाती है। खरीफ फसल किसे कहते हैं? वह फसल जिसे वर्षा ऋतु में बोया जाता है खरीफ फसल कहलाती है। इसकी अवधि जो होती है जून से सितंबर तक होती है। जून में बोई जाती है और सितंबर में काटी जाती है। उदाहरण के लिए जो खरीफ की फसल है कौन कौन सी होती है? धान होती है, मक्का, सोयाबीन, मूंगफली, कपास आदि। उसके बाद दूसरी फसल है रबी की फसल। रबी की फसल किसे कहते हैं? वह फसल जिसे शीत ऋतु में बोया जाता है रबी की फसल कहलाती है।
उदाहरण कौन से हैं रबी की फसल? कौन सी उनके नाम? गेहूं, चना, मटर, सरसों तथा अलसी। ये कौन सी होगी? रबी की फसल कहलाती हैं। अब देखिए इस प्रकार बच्चों आपको हमने ये प्रश्न क्रमांक एक बताया। अब इसके बाद प्रश्न क्रमांक दो देखिए। प्रश्न क्रमांक दो क्या है? खरपतवार खरपतवार फसलों को किस प्रकार नुकसान पहुंचाते हैं? सबसे पहले तो खरपतवार क्या होता है उसके बारे में जान लेते हैं। खरपतवार एक अवांछनीय पौधा है जो कहीं पे भी उग जाता है, जिसे हम कचरा कहते हैं। जैसे खरपतवार फसलों को किस प्रकार नुकसान पहुंचाता है तो उसका उत्तर देखिए। खरपतवार फसलों को निम्न प्रकार से नुकसान पहुंचाते हैं। खरपतवार ऐसे अवांछनीय पौधे हैं जो फसलों के साथ स्वतः ही उग जाते हैं तथा भोजन, पानी, स्थान, सूर्य प्रकाश आदि आवश्यक वस्तुएं जो पौधों के विकास के लिए आवश्यक है उसे प्रतिस्पर्धा करते हैं तथा पौधों के विकास में बाधित करते हैं। जो पौधे का विकास होता है उसको क्या करते हैं? बाधित करते हैं। कौन बाधित करते हैं? खरपतवार। ठीक है बच्चों, आप, ये आपका प्रश्न नंबर दो था। क्या था? खरपतवार फसलों को किस प्रकार नुकसान पहुंचाते हैं? तो हमने आपको इसका उत्तर बताया। खरपतवार फसलों को निम्न प्रकार से नुकसान पहुंचाते हैं। खरपतवार ऐसे अवांछनीय पौधे हैं जो फसलों के साथ स्वतः ही उग जाते हैं। यानी खरपतवार ऐसे अवांछनीय पौधे हैं जो फसलों के साथ स्वतः यानी इन्हें बोया नहीं जाता और जैसे हम फसल बोते हैं वो फसल के साथ स्वतः ही उग जाते हैं तथा जो भोजन, पानी और स्थान, सूर्य प्रकाश आदि आवश्यक वस्तुएं जो पौधों के विकास के लिए आवश्यक है, जो पौधों के लिए किसकी आवश्यकता है? भोजन, पानी, स्थान, सूर्य प्रकाश, उसको जो आवश्यक वस्तुएं जो पौधों के विकास के लिए आवश्यक है उस उससे प्रतिस्पर्धा करते हैं। कौन? खरपतवार और हैं तथा पौधों के विकास को बाधित करते हैं। जो हमारी फसलों के जो पौधे हैं उनके विकास में बाधाएं उत्पन्न करते हैं। कौन? खरपतवार। इस प्रकार प्रश्न क्रमांक दो हुआ आपका यहाँ पे। अब इसके बाद प्रश्न क्रमांक तीन देखिए। प्रश्न क्रमांक तीन में है, मिट्टी में रहने वाले केचुए एवं सूक्ष्म जीवों को किसानों के मित्र क्यों कहा जाता है? प्रश्नों को समझिए। प्रश्न क्रमांक तीन क्या कह रहा है बच्चों? मिट्टी में रहने वाले केचुए एवं सूक्ष्म जीवों को किसानों के मित्र क्यों कहा गया है? इसको भी आप आपके विज्ञान पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक दो विषय वस्तु एक दशमलव तीन पैराग्राफ दो में उत्तर खोज कर लिख सकते हैं। और बच्चों हमने इसका उत्तर यहाँ पे बहुत साधारण भाषा में बताए हैं। मिट्टी में रहने वाले केचुए एवं सूक्ष्म जीवों को किसानों का मित्र कहा जाता है क्योंकि ये मिट्टी को पलटकर पोला करते हैं तथा ह्यूमस बनाते हैं और बनाते हैं जो कि पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक हैं।
क्या है प्रश्न? मिट्टी में रहने प्रश्न था, मिट्टी में रहने वाले केचुए एवं सूक्ष्म जीवों को किसानों का मित्र क्यों कहा जाता है? तो बच्चों उसका उत्तर हो गया। क्या हो गया उत्तर उसका? मिट्टी में रहने वाले केचुए एवं सूक्ष्म जीवों को किसानों का मित्र कहा जाता है क्योंकि ये मिट्टी को पलटकर पोला करते हैं तथा ह्यूमस बनाते हैं, <coughs> जो कि पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। बच्चों इस प्रकार आपका ये प्रश्न क्रमांक तीन का उत्तर हुआ। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न क्रमांक चार देखिए। प्रश्न क्रमांक चार क्या कह रहा है? सीडड्रिल यंत्र द्वारा बुआई करने से क्या लाभ है? जो एक सीडड्रिल यंत्र होता है, जो हम फसलों की बुआई करते हैं उस यंत्र से, किस यंत्र से? सीडड्रिल यंत्र से, उससे हमें क्या क्या लाभ है उसका आपको उत्तर देना है। तो इसको भी आप विज्ञान के पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक पाँच पैराग्राफ एक में उत्तर खोज सकते हैं और लिख सकते हैं। अब देखिए हमने इसका उत्तर क्या बताया आपको। देखिए इसका उत्तर क्या है, सीडड्रिल यंत्र, जो सीडड्रिल यंत्र द्वारा बोई बुआई करने में निम्न लाभ है। पहला लाभ बताए, सीडड्रिल यंत्र द्वारा बीजों में समान दूरी व गहराई बनी रहती है। पहला लाभ क्या बताए, जो सीडड्रिल यंत्र द्वारा बीजों में समान दूरी रहती है, समान दूरी पर बीज गिरता है और वह गहराई बनी रहती है। सीडड्रिल यंत्र द्वारा बीजों में समान दूरी व गहराई बनी रहती है, समान गहराई पे रहता है। दूसरा, बुआई के बाद बीज मिट्टी में अच्छे तरह ढक जाते हैं। जब हम बीज की बुआई करते हैं उस टाइम पे क्या होता है, बीज मिट्टी में अच्छे ढंग से ढक जाता है। इसके बाद तीसरा है, सीडड्रिल द्वारा बुआई करने से समय व श्रम दोनों ही बच जा, बच, श्रम दोनों की बचत होती है। तीसरा पॉइंट क्या है, सीडड्रिल द्वारा जो हम बुआई करते हैं करने से समय व श्रम दोनों की बचत होती है। अगला पॉइंट है, यह बुआई की आधुनिक पद्धति है, आधुनिक एक नई पद्धति है बुआई करने की। तो इस प्रकार बच्चों आपको प्रश्न क्रमांक हमने चार बताए। प्रश्न क्रमांक चार के बाद अब देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न। अभी हमने क्या पढ़े थे, अति लघु उत्तरीय प्रश्न पढ़े थे। अब लघु उत्तरीय प्रश्न देखते हैं। लघु उत्तरीय प्रश्न है में क्या है, प्रश्न नंबर पाँच, खाद देने से फसलों को क्या-क्या लाभ होते हैं। जो हमारी फसलें होती हैं उन्हें हम खाद देते हैं तो उससे क्या-क्या लाभ होते हैं उसके बारे में पूछा है। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे उत्तर, खाद देने से फसलों को निम्नलिखित लाभ होते हैं। जो हम खाद देते हैं उससे फसलों को कौन से लाभ होते हैं, निम्नलिखित लाभ होते हैं। हमने उसका पहला लाभ बताया आपको, मिट्टी की जल धारण क्षमता में वृद्धि होती है। खाद देने से फसलों में क्या लाभ होता है, मिट्टी की जल धारण, जो मिट्टी में जल को समाहित करने की क्षमता क्या होती है, क्षमता में वृद्धि होती है। दूसरा, मिट्टी भुरभुरी एवं सरंध्र हो जाती है।
मिट्टी भुरभुरी एवं समरंध्र हो जाती है। तीसरा बताया गैस विनिमय सरलता से हो, होता है। गैस विनिमय यानी कि आदान, गैस का आदान प्रदान क्या होता है? सरलता से होता है। और चौथा पॉइंट बताए मित्र जीवाणुओं की संख्या में वृद्धि हो जाती है। मित्र जो जीवाणु होते हैं उनकी संख्या में क्या होती है? वृद्धि होती है। और पांचवा पॉइंट है मिट्टी के गठन में सुधार होता है। पांचवा पॉइंट क्या है? मिट्टी के गठन में सुधार होता है। इस प्रकार बच्चों ये आपका प्रश्न क्रमांक पाँच यहाँ पे समाप्त हुआ, जिसका उत्तर हमने आपको बताया। इसके बाद प्रश्न नंबर छः देखिए। प्रश्न छः कह रहा है फसल के भंडारण से पूर्व धूप में सुखाना क्यों आवश्यक है? फसल के भंडारण से पूर्व धूप में सुखाना क्यों आवश्यक है? तो उसका उत्तर बताया बच्चों, फसल के भंडारण से पूर्व धूप में सुखाने से, फसल के भंडारण से पूर्व यानी भंडारण रखने से, भंडार करने से यानी अपने घर में अंदर रखने से पहले हम उसे धूप में सुखाने से फसल में उपस्थित नमी, जो फसल में जो नमी होती है, नमी की मात्रा में कमी आ जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप इसे लंबे समय तक संग्रहित यानी कि जमा रख सकते हैं, सुरक्षित रख सकते हैं, संग्रहित करके रखा जा सकता है। इसलिए फसल के भंडारण से पूर्व धूप में उसे सुखाना आवश्यक है। इस प्रकार बच्चों आपको हमने प्रश्न क्रमांक छः का उत्तर बताया। अब इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न क्रमांक सात। यदि बच्चों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। इसके बाद आपका प्रश्न क्रमांक सात है। देखिए बच्चे, बच्चों फसल बोने से पूर्व, फसल बोने से पूर्व आप स्वस्थ बीजों का चयन किस प्रकार करेंगे? जब हम फसल बोते हैं, स्वस्थ यानी अच्छे बीज, स्वस्थ मीन्स होता है अच्छे बीज का चयन किस प्रकार करेंगे। जब आपको बोनी करना है, आपको खेतों में बीज का बीज बोना तो किस प्रकार का बीज लेना है, अच्छे बीज का चयन क्यों है, किस प्रकार करेंगे, इसके बारे में हम इसका उत्तर बताएंगे। इसका उत्तर है स्वस्थ बीजों के प्रमुख लक्षण। स्वस्थ बीज यानी अच्छा बीज चमकदार होना चाहिए। स्वस्थ मीन्स अच्छा बीज कैसा होना चाहिए? चमकदार होना चाहिए। दूसरा, बीज का वजन भारी होना चाहिए। दूसरा क्या कह रहा है? बीज का वजन कैसा होना चाहिए? भारी होना चाहिए। जो हम बीज लेंगे उसका वजन कैसा होना चाहिए? भारी होना चाहिए। इसके बाद इसका तीसरा नंबर है, बीज किसी प्रकार से क्षतिग्रस्त नहीं होना चाहिए। स्वस्थ बीजों की पहचान करने के लिए कुछ बीजों को जल से भरे पात्र में डालने पर जो बीज जल में डूब जाए उन बीजों का चयन बुआई में करना चाहिए। इस प्रकार बच्चों आपको हमने प्रश्न क्रमांक सात बताया। प्रश्न क्रमांक सात में था कि फसल बोने से पूर्व आप स्वस्थ बीजों का चयन किस प्रकार करेंगे, तो हमने इसके प्रमुख लक्षण बताए। इसके तीन लक्षण यहाँ बताए थे जिन्हें आप देख सकते हैं और आपकी एट ग्रेड बुक में नोट कर सकते हैं।
इसके बाद बच्चों आगे हम देखते हैं अगला प्रश्न क्या है, प्रश्न नंबर आठ। प्रश्न नंबर आठ है, जल की कमी वाले क्षेत्रों में, जो जल की कमी वाले क्षेत्रों में सिंचाई की किस विधि का उपयोग किया जाता है? विधि का नाम लिखिए तथा चित्र बनाइए। देखिए, इसे विज्ञान के पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक नौ में पैराग्राफ एक में उत्तर खोज सकते हैं और लिख सकते हैं। हमने इसका उत्तर बताया, जल की कमी वाले क्षेत्र में प्रमुख रूप से दो विधियाँ उपयोग लाई जाती है। विधि का नाम है छिड़काव तंत्र और दूसरी है ड्रिप यंत्र। पहली विधि हमने बताया छिड़काव तंत्र, दूसरी ड्रिप तंत्र। बच्चों, आप इसका आप चित्र वाली है तो आप इसका यहाँ पे चित्र बना सकते हैं या कोई भी चित्र आप वहाँ से देख सकते हैं बुकों से और यहाँ पे बना सकते हैं। इस प्रकार जल की कमी, जल को बचाने के लिए कौन सी विधि का उपयोग करेंगे? छिड़काव तंत्र और ड्रिप तंत्र विधि का यूज़ करेंगे और आपको यहाँ पे चित्र बनाना है। ठीक है बच्चों, इस प्रकार प्रश्न आठ यहाँ पे आपका समाप्त हुआ। इसके बाद देखिए आपका प्रश्न क्रमांक नौ, ये है दीर्घ उत्तरी प्रश्न। दीर्घ उत्तरी यानी कि ये पहले अति लघु उत्तरी पढ़े, फिर हमने लघु उत्तरी पढ़े, अब दीर्घ उत्तरी। दीर्घ उत्तरी प्रश्न बड़े होते हैं, इनके उत्तर हमको बड़े लिखना रहता है। अब देखिए इसका प्रश्न क्रमांक नौ, उर्वरक और खाद में क्या अंतर है लिखिए। उर्वरक और खाद में क्या अंतर है लिखने को कहा है। इसे भी आप विज्ञान की पाठ्य पुस्तक पृष्ठ क्रमांक सात में की सारणी एक एक से उत्तर को खोज सकते हैं और लिख सकते हैं। ठीक है बच्चों, जो हमारा प्रश्न है, प्रश्न है उर्वरक और खाद में क्या अंतर है, तो इसका अंतर निकालने के लिए आप एक इस टाइप से सारणी बना लीजिए। एक साइड उर्वरक लिख दीजिए, एक साइड खाद लिख दीजिए। हम उर्वरक का पहला पॉइंट लेते हैं। उर्वरक एक मानव निर्मित लवण है। उर्वरक जो होता है मानव द्वारा बनाया जाता है, इसलिए इसे उर्वरक को मानव निर्मित लवण कहा गया। और वही हम खाद की बात करते हैं तो खाद एक प्राकृतिक पदार्थ है, प्रकृति के द्वारा बनता है खाद, जो गोबर एवं पौधों के अवशेष के विघटन से प्राप्त होता है। खाद जो है प्रकृति द्वारा प्राप्त होता है, जो गोबर या पौधों के अवशेष के विघटन से होता है। इस प्रकार से हमने उर्वरक का एक नंबर बताया, उर्वरक मानव निर्मित है और खाद प्राकृतिक पदार्थ है। उसके बाद सेकंड नंबर देखिए, उर्वरक का उत्पादन फैक्ट्रियों में होता है। जो उर्वरक होते हैं उसका उत्पादन कहाँ होता है? फैक्ट्रियों में होता है। और जबकि दूसरा नंबर देखिए किसका, खाद का। खाद खेतों में बनाई जाती है। जो खाद होती है वो कहाँ बनाई जाती है? खेतों में बनाई जाती है। इसके बाद इसका तीसरा पॉइंट देखिए किसका, उर्वरक का। उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होता। जो उर्वरक होता है उससे मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होता। जबकि खाद, तीसरा पॉइंट खाद का, किससे? खाद से मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में प्राप्त हो, होती है।
इसका, इसकी क्या चौथा पॉइंट देखिए, चौथा पॉइंट क्या कह रहा है? उर्वर, चौथा पॉइंट में उर्वरक में पादप पोषक प्रचुर मात्रा में होते हैं और खाद में पादप पोषक अपेक्षाकृत कम मात्रा में होते हैं। इस प्रकार बच्चों आपको हमने दीर्घ उत्तरीय प्रश्न क्रमांक नौ उर्वरक और खाद में क्या अंतर है वह बताए और इसको लिखने का तरीका बताए। एक साइड दो डिब्बे बना लीजिए, एक साइड उर्वरक लिख दीजिए, एक साइड खाद लिख लीजिए और उनके नीचे उर्वरक वाले पॉइंट को उर्वरक के नीचे लिख दीजिए, खाद वाले पॉइंट को खाद वाले खाद के नीचे। तो इस प्रकार से आपका प्रश्न नौ क्रमांक प्रश्न नौ यहाँ पे कंप्लीट हुआ। इसके बाद आपका प्र, <coughs> अगला प्रश्न आता है प्रश्न दस। प्रश्न दस है, मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए किसान कौन कौन से तरीके उपयोग में लाता है? <coughs> विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। इसे विज्ञान के पाठ्य पुस्तक के प्रश्न क्रमांक पाँच के उत, में उत्तर खोज सकते हैं और लिख सकते हैं। देखिए आपका प्रश्न क्रमांक दस, प्रश्न क्रमांक दस में क्या कहा है? मिट्टी की उर्वरकता बढ़ाने के लिए किसान कौन कौन से तरीके उपयोग में लाता है, विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। चलो बच्चों हम इस प्रश्न के उत्तर, प्रश्न का, का उत्तर का वर्णन करते हैं। प्रश्न दस है, उसके उत्तर का वर्णन करते हैं। मिट्टी की उर्वरकता, मिट्टी की उर्वरकता बढ़ाने के लिए किसान खेतों में खाद एवं उर्वरक को मिलाते हैं, जिससे कि मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी को पूरा किया जा सके। इसके अलावा किसान फसल चक्रण अर्थात एक प्रकार की फसल के बाद दूसरे प्रकार की फसल उगाते हैं। साथ ही साथ वर्मी कंपोस्टिंग का अर्थात केचुए की खाद का भी उपयोग मिट्टी की उर्वरकता बढ़ाने के लिए किसानों द्वारा किया जाता है। तो इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक दस हुआ। फिर से एक बार हम प्रश्न क्रमांक दस को रिपीट कर दे रहे हैं। प्रश्न क्रमांक दस में क्या कह रहा है? मिट्टी की उर्वरकता बढ़ाने के लिए किसान कौन कौन से तरीके उपयोग में लाता है, विस्तार पूर्वक वर्णन कीजिए। तो इसका उत्तर हम आपको बताते हैं। इस उत्तर को बताने से पहले बच्चों, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमारे वीडियो को या हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। इसी प्रकार के वीडियो हम आपके साथ के लिए लाते रहेंगे। तो देखिए बच्चों, जो इस प्रश्न दस का उत्तर, मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए किसान खेतों में खाद एवं उर्वरक को मिलाते हैं, जिससे कि मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी को पूरा किया जा सके। इसके अलावा किसान फसल चक्रण अर्थात एक प्रकार की फसल के बाद दूसरे प्रकार की फसल उगाते हैं। साथ ही साथ वर्मी कंपोस्टिंग का अर्थात केचुए की खाद का भी उपयोग मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए किसानों द्वारा किया जाता है। इस प्रकार बच्चों ये प्रश्न क्रमांक दस यहाँ पर समाप्त हुआ और प्रश्न क्रमांक दस के साथ साथ आपका पार्ट एक जो था, पार्ट एक क्या था? फसल क्या था पार्ट एक आपका? फसल उत्पादन एवं प्रबंधन यहाँ पे समाप्त होता है। बच्चों, यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कीजिए। इसी प्रकार के वीडियो आपके लिए हम लेके आते रहेंगे। अब नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए हम पार्ट दो लेके आएंगे। पार्ट दो है आपका सूक्ष्म जीव मित्र एवं शत्रु, इसको आने वाले हम वीडियो में बताएंगे। ठीक है बच्चों।